फोकुस, आइडिये, इनोवेट, इनेबू नमस्ते, वाइटल साइन्स के एस एपिसोड में आपका स्वागत है, मेरा नाम है खुरी हर पारिवारिक जीवन में, हर पती पत्नी के बीच एक ख्वाब होता है कि उनका परिवार अधूरा है जब तक उन्हें बच्चे नहीं होते, लेकिन कभी-कभी, कुछ वजए से, ये सपना अधूरा रह जाता है लेकिन ज़रूरी नहीं है कि ये सपना पूरा ना हो सके तो चलिए, IVF के बारे में और आपको जानकारी देने के लिए आज के शो पर हमारे सामने मौझूद है कुछ महमान उनका स्वागत करते हैं सबसे पहले हमारे साथ है Mr. Aashish Modi who is the Managing Director of Shivani Scientific Industries उनके पास में Dr. Shitij Murdia, Head IVF Specialist from Indira IVF Mr. Ajay Murdia, Scientific Director Indira IVF and Mr. Nitij Murdia, Head Embryologist from Indira IVF Welcome to the show तो चलिए, सबसे पहला सवाल Dr. Shitij, आपकी तरफ ये IVF प्रोसेस के बारे में हमें बताईए कि ये IVF का प्रोसेस क्या होता है सामानिय तोर पे किसी भी कपल को बच्चा होने के लिए औरत के अंडे और पुरुष के शुक्रानू उनकी फेलोपेंट ट्यूब्स में मिलके एक बच्चे का निर्मान करते हैं और बच्चा जाके बच्चा दानी में चिपक जाता है और 9 महीने तक वहाँ बड़ा होता रहता है और अंत में डिलिवरी हो जाती है ये एक सामानिय तरीका है बच्चा होने का अब किसी भी वज़य से अंडा और शुकरानू ट्यूब में नहीं मिल पा रहे हैं और ये process complete नहीं हो पा रहे है और यही process हम बाहर लेबोरेटरी में आर्टिफिशल तरीके से tes tube में करते हैं इसलिए इसको tes tube baby का जाता है जिसमें शरीर से एक अंडा हमने बाहर निकार लिया और बाहर ही शुक्राणू के सिहाथ मिलाके ब्रून तयार कर लिया और ब्रून को वापिस से बच्चादानी में प्रत्यार उपित कर देते हैं इसको सरल शब्दों में टेस्ट्यू बेवी का जाता है तो यह है आईवी एफ जिसे हम ले मैं टर्म्स में टेस्ट्यू बेवी या इन वीट्रो फर्टिलाइज़ेशन डॉक्टर अजय किन लोगों को आईवी एफ ट्रीट्मेंट के लिए चाने की जरूरत पड़ती है इसे मुख्य रूप से जब यह आईवी एफ फर्स टाइम 1978 में लंडन में किया गया और लूइस ब्राउन जो पहली बच्ची पैदा हुई थी उसकी मा की दोनों ट्यूबे बंद थी तो आईवि एफ का इंवेंशन इस तरह हुआ कि जिन लोगों की ट्यूबे बंदे वो आईवी एफ दौरा सकसेस प्राप्त कर सकते हैं तो पहला सब से इंपार्टेन कारण तो यह है कि जिनकी ट्यूबे बंदे उनको आईवि एफ कराना चाहिए फिर दीरे दीरे इसमें प्रगति होती गई और नए नए टेक्नोलोजी आती गई और इससे नए नए पेशेंट्स भी एड़ होते गए जिन ओरतों के अंडे नी बनते हैं वो भी इस प्रक्रिया से सफल हो सकते हैं और आजकल तो आपने देखा होगा कि अदिक उम्र की ओरतें होती है जिनकी मावरी बंद हो गई 50 की, 60 की वो भी अब मा बनने का सपना देख सकती है इस प्रक्रियह से ये भी अब संबह हुआ है कि 60 साल की ओरत है वो भी मावन सकती है इसके अलावा जिन लोगों के वीरी में शुक्राणों कम है आज से 35 साल पहले में देखा करता था मेरे को 80-90 मिलियन बहुत अच्छे शुक्राणों मिला करते हैं दीरे दीरे ये गड़ते गड़ते आज कल 30-40 मिलियन हो गया है वो आज की लाइफ स्टाइल की वज़े इटेंशन बहुत है, स्ट्रेस बहुत है और मानलो सपोज उनके और कम होगे दो मिलियन, चार मिलियन तो वो भी आज कल नई टेकनोलोजी आ गई आई वीफ में तो वो भी संतान की प्राप्ति कर सकते हैं और इवन कभी-कभी तो इस परम में वीरी में शुक्राणों खतम ह होगे तो हम लोग टेस्टी में से ही शुक्राणों निकाल लेते हैं और वाइफ के अंडे से फटिलाइज करके वापस अंदर रख सकते हैं तो जिन लोगों के शुक्राणों नहीं है वो लोग भी इस तकनीक से पिता बन सकते हैं इसके अलवा तीन-चार बार अगर कोई आ हैं और मां सोसती है कि अब मेरे को बच्चा नहीं शही है वो नस्बंदी करा लेती है और खुदाना खासता उनके बच्चों की डेथ हो जाए तो सबसे पहले उसके दिमाग में क्या वात आईगी कि मेरे को नस्जोडने का उपरेशन कराना पर टेस्ट्यू बेभी ऐसी प् वापस संतान की प्राप्ति कर सकते हैं महिलाओं में बच्चा दानी में रसोली या फाइबरोइड होना या एडिनोमायसिस या सूजन कहते हैं हम बच्चा दानी में या ओवरी या अंडशे में खून की गिठान हो जाती है एंडोमेट्रियस कहते हैं ये भी काफी आज कल देखा गया है कि इंक्रीज हो रहा है इंसिडेंस इनका ये बिमारियां भी काफी देखने को मिल रही है जिस वज़े से इन फर्टिलिटी या नी संतान्ता का दर काफी बढ़ रहा है तो ऐसे रेर डिसॉडर में भी हम ऑपरेटिव प्रसीजर्स होते हैं लैप्रोस्कोपी जिसके द्वारा बच्चे दानी को पहले सई किया जाता है और फिर ही अगर हम आगे बढ़ना है हमको टेस्ट्व बेबी के लिए तो बढ़ा जाता है ताकि हम ब्रून बना के बच्चा दानी में रखें तो वो जगे या वो गर जहां बच्चे को नौ महीने बढ़ा होना ह वो सही होना बहुत जरूरी है और जैसे मैं आपको बताया था कि टेस्ट्व बेबी में हम लोगों को सिर्फ तीन इंपॉर्टेंट चीजें हैं वो जरूर होना चाहिए और इससे जो ब्रून बना कि जिस गर में रख रहे हैं वो बच्चे दानी सही होनी चाहिए बागी पता नहीं क्या कारण है और काफी ऐसे कपल होते हैं अने इंफर्टिलिटी के जहां सब लोगों के टेस्ट सही है और बच्चे नहीं हो रहे हैं जैसे कि हमने अल्रेडी प्रशाप किया था कि 40% तक के केसे होते हैं जहां पर पुर्शों में प्रॉब्लम हो सकते हैं 40% तक क जो है वही एक तरीका अंतिम तरीका बसता है और वो लोग उससे संतान की प्राप्ति करें काफी एक फ्रस्ट्रेटिंग और काफी परेशानी वाली चीज है कि जिन भी डॉक्टर के हम गए उन्होंने बताया है कि आपकी सब रिपोर्ट्स नॉर्मल है फिर भी हमारे बच् करना इस चीज को कपल के लिए बॉट डिफिकल्ट होता है कि हम में हर चीज नॉर्मल है तो फिर बच्चा क्यों नहीं हो रहा है तो उसके लिए भी हम सजेश्ट करते हैं कि अगर दो साल हो गए है आपने आई-ई-ए करा लिया है और फिर भी बच्चा नहीं हो रहा है और सब्सक्राइब करती है तो कपल को जल्दी से जल्दी आई-ए-ए-फ की तरफ जाना चाहिए उनको समय खराब नी करना चाहिए और अब्रोजिस्ट में भी आजकल काफी डेवलोपमेंट हो गया है अब्रोजी लेबरोटरी में मिस्टर निटिज आप भी पिताइए अब्र क्या लेबरोटरी का बहुत बड़ा रोल होता है इसमें मैं बोलूँगा जितना 50-50% लेबरोटरी हो गई और 50% आपके क्लेशन और दूसरे प्रोसेस हो गए तो लेबरोटरी डेफिनिटली 50% रोल प्ले करती है आई-ए-ए-फ के अंदर कि वो प्रोसेस कितना सक्सेस होता और उससे जो भुरूण बने है वो अच्छे सी अच्छी कॉलिटी के बन सकें ताकि प्रेगनेंसी होने की संभावना अधिक से अधिक रह सकें तो छोटी-छोटी चीजों का ध्यान रखना चाहिए लेबरोटरी में और उससे ही सक्सेस रेट आई-ए-फ की बड़ाई जा स सकती है इतना साइन्स एडवांस हो चुका है टेक्नोलजी एडवांस हो चुके तो हाव फार है वी गॉन हम कि कहां तक पहुचे हैं बेसिकली स्टाइंग में उनीसो आठातर से लेके उनीसो पचानवे एठावे तक इंडिया में काफी स्ट्रगल था टेक्नोलोजी को लेक और एक्यूब्मेंट्स और नॉलेज को लेके बट आफ्टर टू थाउजन देवलप्मेंट ऑफ टेक्नोलोजी इन फिल्ड फिल्ड आई वी एफ एस्पेशल इन इंडिया है बहुत ही अच्छा आगे चला गया है और मैं इसको तीन रूप से में डिवाइड करूंगा एक इसमें बाहर के पार्टिकल्स या कोई भी कंडामिनेशन लैब में आ नहीं सकता है जैसे क्या कहते हैं मिस्टर नितिज भी अमें बता रहे थे वियार अड़ाप्टिंग टॉप क्यूपमेंट्स की है तो वर्ल्ड में जितने भी लेटेस्ट एक्यूपमेंट्स हैं सारे इ एंबरोलोजी स्किल है तो इंडिया के डॉक्टर्स और एंबरोलोजिस्ट वैसे ही काफी जाने जाते हैं और हमारे डॉक्टरों ने और एंबरोलोजिस्ट ने काफी अच्छी तरह से ये स्किल को माहिर कर लिया है जो किसी भी वर्ल्ड के एंबरोलोजिस्ट या डॉक्ट एंब्रियोस देते हैं जिससे अच्छी प्रेगनसी आ सके इसी बात पर हम लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक लोटेंगे जल्दी आपसे आगे चर्चा करने के लिए अफपने प्रेक लिए ऑमो वे टो जी। वाइटल साइंस में आपका फिर्स ये स्वागत है तो चलिए IVF के बारे में हमारी चर्चा आगे बढ़ाते हैं अब जैसे कि पहले सेग्मेंट में अल्डेडी आपने हमें बता दिया था कि कौन-कौन सी प्रॉब्लम्स हो सकते हैं इंडिकेटर हो सकते हैं कौन सी लोगों के IVF के लिए जाना चाहिए अब आप हमें इसमें डीटेल में थोड़ा डॉक्टर शितिच बता सकते हैं जैसे आपने कहां ट्यूबल ब्लॉकेज हो सकता है मैंनो पॉस हो सकता है इन में डीटेल में जरा हमें बताएंगे प्लीज यहादानी की जिल्ली हम कहते है जहां बच्चे को नौ मह ठीनीया में बच्चे को इन्फेलिटी का अभन अम हमने लिख वह एकक फैक्टर रेंद्टर शहराइएं पॉस को também की अनुरानी अटो हो में होते हृके से इन लोगों को infection हो जाता है और उससे 90% cases में ट्यूबे बंद हो जाती पर मिस्टर नितिज आपको क्या लगता है कि इसे मामले में even the doctor is responsible right उन्हें भी जिम्मिदारी लेनी है इन चीजों में के पहले तो अगर टेस्ट करवाने ही जाता है sterilization process these qualities also इन पे भी जोर डालना चाहिए देखें बच्पन से किसी औरत की ट्यूब बंद नहीं होती है और ट्यूब बंद होती है किसे ने किसी operative procedure या infection या किसी तो definitely काफी responsibility है doctors के उपर भी कि वो procedure सही करें और patient को भी right जगे जाना बहुत जरूरी है क्योंकि गलत जगे अगर कोई जाता है तो फायदा होने की जगे नुकसान होने की भी संभाव ना रहती है संभाव ना रहती है और Mr. आशीश आपको क्या लगता है scientific technologies अभी आगे बढ़ते हुए भी ऐसी negligence की वज़े से भी basically इसमें जो doctors की preliminary investigation में जो training या उनकी skills की जरूरत है तो उसके उपर हमें जोड़ देना चाहिए और अच्छे centers में doctors को अच्छी तरह से training और अच्छे skill होने से वो नुकसान नहीं होता है लेकिन जो अगर वो ऐसे centers में जाते हैं जहां पर doctors पूरी तरह train नहीं है उस subject में तो वो patient को treatment के वज़ा थोड़ा सा उनको तकलिफ दे सकता है इसमें तो science भी कुछ नहीं कर सकता है अगर negligency आ जाता है responsibility नहीं और दूसरा वहां हो सकता है कि गाउं में या जो चुट चुटे government के centers हैं वहां पर भी साफ सफ़े का इतना ध्यान नहीं रखा जाता है और उससे यह बहुत common दिखा है हमने कि ladies की tube बंद हो जाती है और उसके बाद जो सही है वो आगे फिर tube खराब हो गई उसकी उसका operation करो ट्यूब निकालो लेप्रोस्कूपी करो और परेशानी पैदा हो जाता है इसका treatment P है Mr. Moody राइट हाँ वो clinical medicine से होता है लेकिन वो medicine से patient को उसकी fertility पे भी थोड़ा असर आ जाता है तीबी का treatment six months या nine months का course चलता है जिससे आपको टीबी का infection पूरा खतम हो जाता है बट यहां देखना जरूरी कि एक बार जिसकी tubes block हो गई tubes में infection हो गया अंदर का जो functionality है tube की वो खराब हो गई तो वो चीज वापिस से reverse नहीं होगी टीबी का infection तो खतम हो जाएगा आपका बट जो आपको loss हो गया अंदर permanent damage हो गया tubes में uterus में वो चीजें वापिस correct नहीं हो सकती वो फि के लिए टेस्ट्यू भी भी ही टेक्निक ऐसी है जिससे उनको जल्दी से जल्दी संतान की प्राप्ती हो सकती है बिना समय गवाए काफी लोग आते हैं 55 साल 60 साल की औरतें काफी क्योंकि जैसे education आज बढ़ रही है लोगों को पता लग रहा है तो जो लोग पहले सोचते थ क्योंकि education is very important in idea. जैसे आपने देखा होगा heart, brain हो, इसमें बहुत literature available है, बहुत discussion होते हैं पर यह जो particular field है इसमें लोग आपस में और family में भी discuss करना पसंद नहीं करते हैं. Mr. Nithij, I have one for you. अभी अभी इन्होंने कहा था कि sperm husband का ही होता है लेकिन egg donate किया जाता है औरत के लिए. अभी ऐसे procedures में again laboratory का बहुत बड़ा कामा जाता है. Since you would tell us, फिर से क्या लोगों के मन में doubts आते हैं कि हमने यह अन्डा select किया था या मेरे husband का ही sperm use किया जा रहा है या नहीं. लोगों के मन में शंका हो सकती है, शक हो सकते हैं इसके बारे में? क्योंकि emotionally लोग पहले ready नहीं होते थे, कुछ-कुछ caste ऐसी हैं जिसमें यह allowed नहीं है. क्योंकि उनको लगता है यह बच्चा मेरा है या नहीं? करें. पर अब लोग इसको accept कर रहे हैं क्योंकि उनको लगता है कि बच्चा तो हमको चाहिए चाहिए और यही तरीका है हमको बच्चा पराप्त करने का तो अब acceptability जो है society में और different caste में वो आ गई है और लोग इसको ज्यादा से लोग एक donation IVF प्रोसेस के लिए आगे बढ़ रहे हैं. इंडियन सी नहीं, foreigners भी आजकल इंडिया की तरफ अपना रुक कर रहे हैं और उसका main reason यही है cost effectiveness. I will touch on that point लेकिन हमारे अगले segment में तो जैसे के हमने देखा है science और technology हमारे देश में आगे बढ़ रही है और इसके दाम कम होते जा रहे हैं. That's a very good note. चलिए मिलते हैं छोटे सी ब्रेक के बाद. अब अभी भी चर्चा कर रहे हैं और हमारे साथ है Mr. आशीश मोदी, Dr. शितिज मुर्दिया, Dr. अजय मुर्दिया and Mr. नितिज मुर्दिया. तो नितिज जस्ट विफ़र हम ब्रेक में गए थे आप बता रहे थे Medical Tourism के बारे में कैसे हमारे देश में बाहर के देशों से भी लोग यहां पर आते हैं IVF करवाने. तो इसके बारे में थोड़ी रोश्नी डाले हैं. मैं आपको बता रहा था कि Foreigners हो गए या NRIs हो गए तो इनका रुजान इंडिया की तरफ कुछ पिछले 3-4 सालों में काफी बड़ा है और उसका Main Reason है Cost Effectiveness. तो उनको वही Technology, वही Success और वही Infrastructure और वही सब Facility अगर उनको Cheaper Cost में मिलेगे तो Definitely उनलों का Attraction रहता है इंडिया आने का. और हमाई पास काफी देश के हर कोने से, विदेशों से काफी लोग आते हैं just because of Technology. तो डॉक्टर शितिज आप ज़रा Male Infertility पे रोशनी डाल सकते हैं मैं उसके बारे में और थोड़ा बता सकते हैं? इसको भी cover कर रही है, जिनके male partner के sperm counts बहुत low है, 1 million है, 2 million है, 1 million से भी कम है. तो आजकल ICSI XI करके जो technology improvement आया है, उसमें हम उन couples को भी treat कर रहे हैं, जिनके male partner के sperm counts बहुत कम होते हैं. और especially आजकल नई technique laser वगेरा आगई है, उससे हम लोग यह अंडे की जो covering या embryo की जो covering है, उसको छील देते हैं थोड़ा सा, और उससे उसको जो particular जैसे अधिक उम्र के ओरते हैं, या जो PCOD के case हैं, उनमें काफी अधिक संभावना हो जाती है laser technique करने के बाद, कि उनको successful pregnancy. Successful pregnancy और कोई rare disorders जो normal cases में नहीं देखे जाते हैं? और हम rare disorders जाएं तो बच्चादानी में रसोली या फाइबरोइड का होना, या बच्चादानी में सूजन हो गई, एडिनो मायसिस हम कहते हैं, या बच्चादानी की जिल्ली जो हो चिपक जाती है, एंडोमेट्रियम में एडेजन्स हो जाते हैं, ये काफी rare disorders हैं, बट आज बच्चाद में लग गई हैं, निसंतान्ता को फाइट करने के लिए, इन फ्रटिलिटी को फाइट करने के लिए, क्या आपने कोई कदम उठाए हैं, तक्नोलोजी अप्रेडेशन, मेक्सियों अच्छी सची टेकनोलोजी उप्रपदो, दूसरा, अवेरनेस हो पेशेंट मे कि हमारे को इस particular technique के लिए जाना चाहिए और तीसरा awareness जैसे हमेने आपको बताया कि हम लोग करीब 100 के करीब camps देश के विबिन वागों में कर चुके तो awareness बहुत कोशिश करते हैं लोगों को समझाने की और ऐसे लोग जो कभी test you baby कराना सोच भी नहीं सकते थे वो लोग भी क्योंकि समझ गए तो इसके लिए आगया है और वो भी कराने की या वो भी शायद कभी संतान नहीं हो सकती उसको भी संतान इस awareness प्रोग्राम के द्वारा पता चल जाए और उन्हें भी सफलता हो सफलता हो काफी को सफलता मिल चुकी है तो मैंने ऐसा सोचता था कि हमारे पास जो पेशेंट आते हैं करीब 70-80% पेशेंट से ऐसे successful हुए जिन्होंने शायद कभी सोचा ही नहीं होगा कि हम भी अब माबाब बन सकते हैं बिल्कुल और हम उम्मीद करते हैं हमारे शो के द्वारा भी बहुत सारे लोगों को awareness मिली है उन्हें पता चला है इसके बारे में और हम उम्मीद करते हैं कि आपका अधूरा सपना भी जरूर पूरा हो बहुत बहुत धन्यवाद आज के शो पर हमारे साथ आके चर्चा करने के लिए हमारे दर्शकों के साथ आपका नॉलेज शेर करने के लिए थांक यू वेरी मच और थांक यू फॉचिंग वचिंग वाचिंग वाइटल साइंस नमशकर इन्हें इन्हें इन्हें